Ajanta pharma limited के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में Q4 के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है और इसके साथ साथ बाय बैक की भी अप्रूवल दे दी गई है। मैं आपको इस वीडियो में बाय बैक के बारे में बताऊंगा। वैसे तो इस कंपनी ने अच्छे रिजल्ट पोस्ट किए हैं। इस बायबैक में कंपनी दस लाख अट्ठाईस हज़ार आठ सौ इक्यासी इक्विटी शेयर्स इशू करेगी और ये total number of equity shares का 0.82% है। इस बायबैक का प्राइस दो हज़ार सात सौ सत्तर रुपये प्रति इक्विटी शेयर रखा गया है। अगर हम लोग इस बायबैक के प्राइस को इस शेयर के कल के क्लोजिंग प्राइस जो दो हज़ार दो सौ चौंतीस रुपये है इससे कंपेयर करें तो ये बायबैक 24% के प्रीमियम पर है। तो कंपनी ये बायबैक अच्छे खासे प्रीमियम पर कर रही है। अगर हम लोग प्रति इक्विटी शेयर देखें और इस बायबैक के प्राइस को कल के क्लोजिंग प्राइस से कंपेयर करें और आपके शेयर्स की बायबैक की जाती है तो आपको प्रति इक्विटी शेयर पाँच सौ छत्तीस रुपये का फ़ायदा हो सकता है। दोस्तों, इस बायबैक का साइज़ दो सौ पचासी करोड़ रुपए है और ये दो सौ पचासी करोड़ रुपए इस कंपनी के इकतीस मार्च 2024 के audited stand alone financial result के total paid up share capital and free reserve का 8.34% है और कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के total paid up share capital and free reserve का 8.03% है। दोस्तों, ये कंपनी इस बायबैक को टेंडर ऑफर रूट से प्रोपोर्शनेट बेसिस पर कर रही है, तो आपको इस बायबैक में पार्टिसिपेट करने के लिए अपने शेयर्स को टेंडर करने होंगे। इस बायबैक में प्रमोटर और प्रमोटर ग्रुप भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। कंपनी ने इस बायबैक की रिकॉर्ड डेट भी फिक्स कर दी है और इस बायबैक की रिकॉर्ड डेट 30 मई 2024 है। तो अगर आप इस बायबैक में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपके लिए इस शेयर की बाइंग की लास्ट डेट 29 मई 2024 है। और अगर आप इस कंपनी के एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं और आप इस बायबैक में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको अपने शेयर्स को होल्ड कर ही रखना होगा, तभी आप इस बायबैक में अपने शेयर्स को टेंडर कर पाएंगे। अभी कंपनी ने इस बायबैक की टाइमलाइन और अदर स्टेचुटरी डिटेल्स को रिलीज़ नहीं किया है। इस बायबैक की टाइमलाइन और अदर स्टेचुटरी डिटेल आते ही मैं आपको उसकी भी अपडेट दे दूंगा। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।